क्या आप भी रहते हैं कंफ्यूज कि घर के बाहर कौन सा पेड़ लगाएं जो कि स्मॉल हाइट का हो, बुशी लुक दे और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगे? मैं अगर आपसे ये कहूँ कि अपने भारत में भी कुछ ऐसे पेड़ हैं जो कि स्मॉल हाइट बुशी लुक के साथ साथ आपको फ्लावरिंग भी करेंगे और आपका ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेंगे, तो इस वीडियो में कुछ ऐसे कमाल के पेड़ों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें आप तोड़ फोड़ मरोड़ करके, एक मिनट, जिन्हें आप कटिंग करके अपने अकॉर्डिंग जैसा चाहें वैसा शेप दे सकते हैं। बस आप इन तक वीडियो में बने रहें। हमने फर्स्ट ट्री लिया हुआ है कचनार का, इसे Bauhinia के नाम से भी जाना जाता है। इस पेड़ के फ्लावर कलर की बात करें तो काफ़ी कलर देखने को मिलते हैं, येलो, ब्लू, रेड, वाइट, ऐसे और भी इसके कलर आते हैं। यही इसे बाकी पेड़ों से अलग बनाता है क्योंकि बाकी पेड़ों में शायद ही इतने कलर देखने को मिले, क्योंकि सबसे ज़्यादा ख़ास बात यह है कि इसके जो फ्लावर हैं वो एडिबल होते हैं। बहुत से लोग इसकी साग सब्जी बनाकर खाते हैं क्योंकि ये ड्रॉट टॉलरेंट की वजह से बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशनल हो जाता है और साथ ही में औषधि गुणों से भरपूर होता है। हमारे देश में ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनके बारे में लोग बहुत ही कम जानते हैं। हमारा सेकेंड पेड़ है amaltas का, इसे गोल्डन शावर के नाम से भी जाना जाता है। ये एक मेडिसिनल प्लांट भी है जिसके कारण इसे सड़क के किनारे लगाया जाता है, रोड साइड पर। छोटे-छोटे बच्चे इसके फ्लावर के साथ खेलना काफ़ी पसंद करते हैं। इसमें फ्लावरिंग गर्मियों के समय होती है। इसमें जब फ्लावरिंग होती है ना, उस टाइम पर पत्तियों से ज़्यादा इसके फ्लावर्स दिखाई पड़ते हैं और अगर हल्की सी भी तेज़ हवा चली है तो इसके फ्लावर्स की बारिश स्टार्ट हो जाती है। ये पेड़ भी इसके सीड से उगाया जाता है। रोड साइड पर लगाए जाने वाला मोस्ट कॉमन पेड़ है। हमारा थर्ड पेड़ है पलाश ट्री, टेसू के नाम से भी जाना जाता है। इसे लोग जंगल की आग भी कहते हैं क्योंकि इसके जो फ्लावरिंग सीजन है उसमें इसके पत्ते झड़ जाते हैं। इसके रेड कलर के फ्लावर्स दूर से देखने में ऐसे लगते हैं कि जैसे उसमें आग लगी हो। और इसके जो फ्लावर का साइज़ है काफ़ी बड़ा होता है और इसके जो बड़े-बड़े फ्लावर गुच्छों में दिखते हैं तो काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं और बाकी प्लांट्स तो अलग ही लगते हैं। इसका भी जो रेड कलर का जो सीड है उसी में सीड बनते हैं, उसी से ये तैयार होता है और बट आजकल ये कटिंग से भी तैयार हो जाता है। ये भी ड्रॉट टॉलरेंट ट्री है। हमारा फोर्थ पेड़ है गुलमोहर का, इसे रॉयल पनसेटिया के नाम से भी जाना जाता है, कृष्णचूड़ के नाम से भी जानते हैं। ये भी सीड से उगने वाला पेड़ है जो कि बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। ये तीन से चार सालों में काफ़ी बड़ा और फ्लावरिंग भी स्टार्ट कर देता है। जब इसमें फूल निकलते हैं उस टाइम पर पूरा पेड़ रेड कलर का नज़र आता है और जो कि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। लोग इसके फूल और फलों का काफ़ी यूज करते हैं कुछ मेडिसिनल पर्पस के लिए भी। हमारा फिफ्थ पेड़ है चंपा का पेड़, ट्रू चंपा, Real चंपा, इसे मंगोलिया चंपा के नाम से भी जाना जाता है। इसके पीले रंग के फ्लावर आता है जो कि चार पाँच इंच का होता है।
इसमें प्लांट की हाइट 20 से 30 फीट तक होती है। इसके फ्लावरिंग ज़्यादा नंबर में आती है, काफ़ी ज़्यादा होती है, जो कि फ्लावरिंग सीजन में इसकी खुशबू काफ़ी दूर तक जाती है, जिससे कि चंपा का पेड़ कहाँ पर लगा हुआ है लोगों को इसकी खुशबू से ही पता लग जाता है। चंपा के पेड़ का ओरिजिन जो है वो भारत को माना गया है। महाभारत में चंपा के पेड़ का जिक्र है। महाभारत के जो कर्ण हैं वो चंपा नगरी के राजा थे, जो कि इस वक्त बिहार के भागलपुर ज़िले में है। हमारा सिक्स नंबर का पेड़ है सीरीज़ का। इसी के जो फूल हैं वो अपनी विशेष बनावट के कारण जाने जाते हैं। धागे जैसे इसके फूल पाउडर पफ जैसे दिखते हैं, जो कि देखने में बहुत खूबसूरत होते हैं। इसके जो ये रंग हैं इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ आती है। ये पेड़ ज़्यादा हाइट में ना जाकर झाड़ी नुमा हो जाता है और ये रोड साइड पर काफ़ी लगाया जाता है, क्योंकि ये ड्रॉट टॉलरेंट होता है, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। ज़्यादा कलर होने के कारण ज़्यादा अट्रैक्टिव भी दिखता है। हमारा सेवन नंबर का पेड़ है रोज़ी ट्रम्पेट। इसे बसंत रानी के नाम से भी जाना जाता है। इसकी काफ़ी ज़्यादा नंबर में फ्लावरिंग आते हैं, जितने ज़्यादा कि इसकी लीव तक दिखाई नहीं पड़ती है। इसकी जो हाइट है वो 20 से 30 फीट तक जाती है। कभी-कभी इसकी पत्तियां जब झड़ जाती हैं तो सिर्फ सिर्फ इसके फ्लावर्स ही दिखाई पड़ते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू है, जिसके कारण इसे भी रोड साइड पर ज़्यादा मात्रा में लगाया जाता है। हमारा एट्थ नंबर का पेड़ है bombax ceiba. इसे रेशमी कपास के नाम से भी जाना जाता है। इसको काफ़ी लोग सेमल के नाम से भी जानते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा बड़े आकार के फूल आते हैं, जो कि पाँच से छः इंच तक होते हैं, जिनका वज़न भी काफ़ी होता है। जबकि इसके फ्लावर जब नीचे गिरते हैं तो धप की आवाज़ आती है और कुछ जानवर इसके फ्लावर्स को खाते भी हैं और इसमें जो ये रुई निकलती है वो काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट यूज होते हैं। हमारा नाइन्थ नंबर का प्लांट है नूपुर जैकेरेंडा। इसे हमारे यहाँ काफ़ी अलग-अलग नामों से जाना जाता है, भंगेरी, नीली भंगेरी। और इसके जो पेड़ है वो बीजों से तैयार किया जाता है। इसकी जो बीज हैं वो हल्के होने के कारण तेज़ हवा में उड़कर कहीं बाहर जंगलों में या रोड के साइड कभी-कभी खेतों में उगते हैं जाकर के। और इसके जो पेड़ हैं फूल आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, नीले रंग के बड़े गुच्छे में आते हैं और जो ज़्यादा नंबर में भी होते हैं। और इतना ज़्यादा इनका नंबर होता है कि इसके फूल ही फूल दिखाई पड़ते हैं, पत्तियां तो ना के बराबर दिखती हैं। हमारा लास्ट और टेंथ पेड़ है रक्तुर और नंदी फ्लेम। इसे अफ्रीकन ट्यूलिप कहा जाता है। इसके जो पेड़ है बड़े आकार का, 20 से 30 फीट तक जाता है। ये ड्रॉट टॉलरेंट, मतलब कि सूखे में इसे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। और इसमें जो फ्लावरिंग है वो काफ़ी बड़े आकार के फ्लावर्स आते हैं। इसके जो काफ़ी इस प्लांट्स के काफ़ी मेडिसिनल यूज़ भी हैं, जो कि अलग-अलग हैं। और ये रोड साइड पर काफ़ी ज़्यादा लगाया जाने वाला प्लांट्स है। Thank you for watching this video. इस तरह की गार्डनिंग एंड फार्मिंग से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल्स को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।